नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080 आज फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि और दिन शुक्रवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 15 मार्च सन 2024। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। केंद्रीय कुक्कुट विकास संगठन चंडीगढ़ में आई अटेंडेंट के पदों पर भर्ती, दसवीं पास करें आवेदन। सीबीएसई बोर्ड से जुड़ी बड़ी खबर आई सामने, स्कूलों के लिए जारी हुआ नोटिफिकेशन, बताएंगे पूरी अपडेट। हरियाणा में अनुबंधित कर्मचारियों में जगी पक्की नौकरी की आस, सरकार ने मांगा ब्यौरा। हरियाणा के 111 स्कूल पीएम श्री में हुए शामिल, अब कुल मिलाकर 235 सरकारी स्कूलों को पीएम श्री का दर्जा मिला। देश भर में पेट्रोल और डीजल दो रुपये सस्ता हुआ, नई कीमतें आज सुबह छह बजे से होंगी लागू, बाईस महीने बाद घटाए दाम। होली पर्व पर हरियाणा के रास्ते संचालित होंगी स्पेशल ट्रेनें, जानिए पूरा टाइम टेबल और रूट। हरियाणा की करनाल लोकसभा सीट से जीत हासिल करना पूर्व Cm Khattar के लिए ही नहीं होगा आसान, सामने होंगी बड़ी चुनौतियां। इलेक्ट्रिक वाहनों पर मोदी सरकार का बड़ा ऐलान, पचास हजार रुपये मिलेगी आर्थिक मदद, बताएंगे पूरी अपडेट। दीपेंद्र हुड्डा बोले, चुनाव में होने वाली हार से पहले ही भाजपा ने मानी हार, दस साल में लोगों में इतनी नाराजगी कि मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री दोनों को बदलना पड़ा। द्वारका एक्सप्रेसवे पर इन वाहनों का सफर करना पड़ेगा महंगा, तुरंत प्रभाव से कटेगा चालान। हरियाणा सीएम Nayab Saini सीएम बनने के बाद पहली बार पीएम मोदी से मिले, कहा दस सीटों पर खिलाएंगे कमल। हरियाणा के बाबा मस्तनाथ मठ में 16 मार्च से मेले का आयोजन, सप्तमी से शुरू होने वाले मेले की तैयारियां शुरू। और हरियाणा राजस्थान की ओर जाने वाले यात्रियों को अब नहीं आना होगा नई दिल्ली रेलवे स्टेशन, इस स्टेशन से पकड़ सकेंगे ट्रेनें, बताएंगे पूरी अपडेट। और अब खबरें विस्तार से। मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटों के दौरान अरुणाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। वहीं असम, मिजोरम, त्रिपुरा, गंगे पश्चिम बंगाल, ओडिशा के उत्तरी तट, केरल और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के दक्षिणी हिस्सों में हल्की बारिश हो सकती है। आज हरियाणा में मौसम साफ रहने का अनुमान मौसम विभाग ने व्यक्त किया है। साथ ही आपको एक अन्य खबर से अपडेट करवा दें कि यूआईडीएआई ने फ्री में आधार अपडेट करने के लिए डेडलाइन को फिर से तीन महीने के लिए बढ़ा दिया है। अब आप अपने आधार को चौदह जून तक फ्री में अपडेट कर सकेंगे और इसके लिए कोई चार्ज नहीं देना होगा। इसके बाद आधार अपडेट करने के लिए चार्ज देना होगा। पहले ये डेडलाइन 14 मार्च तक थी। ये पहल खासतौर पर उन लोगों के लिए शुरू की गई है जिन्हें 10 साल पहले आधार कार्ड मिला था और अभी तक एक बार भी अपडेट नहीं कराया है। केंद्रीय कुक्कुट विकास संगठन चंडीगढ़ की तरफ से कुक्कुट परिचारक के पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। महिला व पुरुष दोनों वर्गों के उम्मीदवार ऑफलाइन माध्यम से अपने आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन करने की आखिरी तारीख 30 अप्रैल 2024 है। आवेदक दसवीं पास होने चाहिए। किसी भी वर्ग के उम्मीदवारों को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना है। न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और अधिकतम आयु सत्ताईस वर्ष तय की गई है। उम्मीदवारों से विनम्र निवेदन है कि भर्ती के लिए आवेदन करने से पहले आधिकारिक विज्ञापन अवश्य देख लें। हरियाणा के मुख्य सचिव संजीव कौशल ने सभी प्रशासनिक सचिवों और विभागाध्यक्षों को ग्रुप बी, सी और ग्रुप डी में पाँच से दस साल की अवधि से सेवारत अनुबंध कर्मचारियों के बारे में तुरंत जानकारी देने के निर्देश जारी किए हैं। मुख्य सचिव कार्यालय द्वारा जारी एक पत्र में मानव संसाधन शाखा को विशेष संदेश वाहक के माध्यम से एक सप्ताह के भीतर प्रासंगिक जानकारी उपलब्ध करवाने के लिए कहा गया है। इसके लिए निर्धारित परफॉर्मा में सात साल से अधिक परंतु दस वर्ष से कम की सेवा अवधि वाले अनुबंधित कर्मचारियों की कुल संख्या का विवरण मांगा गया है। इसी तरह ऐसे अनुबंधित कर्मचारियों का विवरण भी मांगा गया है जिनकी सेवा अवधि पाँच साल से अधिक लेकिन सात साल से कम है। इसके अतिरिक्त पत्र में ऐसे अनुबंधित कर्मचारियों को वर्गीकृत करने की भी आवश्यकता पर बल दिया गया है जिन्होंने ग्रुप बी, सी और ग्रुप डी में दस सालों से अधिक समय तक काम किया है। केंद्रीय माध्यमिक विद्यालय शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई से जुड़ी एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है। एकेडमिक और वोकेशनल विषयों के अंतर को खत्म करने के लिए सीबीएसई बोर्ड ने सभी स्कूलों में नेशनल फ्रेमवर्क यानी एनसीआरएफ शुरू करने की गाइडलाइन जारी की है। इस फ्रेमवर्क को एकेडमिक वर्ष 2025 से शुरू किया जाएगा, लेकिन बोर्ड ने स्कूलों को अभी से इस पर काम करने का आदेश जारी किया है। कक्षा ग्यारहवीं व बारहवीं के छात्रों को जो क्रेडिट पॉइंट्स दिए जाएंगे वे उनके कॉलेज एडमिशन के दौरान भी जोड़े जाएंगे। अगले साल से कम से कम एक विषय में कक्षा छठी से बारहवीं के स्टूडेंट्स को वोकेशनल ट्रेनिंग करना अनिवार्य होगा। इससे वोकेशनल एजुकेशन जैसे blue pottery, beautician, financial literacy जैसे विषयों को भी बढ़ावा मिलेगा। वहीं सीबीएसई बोर्ड के इस फैसले से छात्रों को एक अलग से स्किल सब्जेक्ट सीखने का भी मौका मिलेगा। साथ ही आगे कैरियर चुनने में भी आसानी होगी। स्कूलों को एक स्किल लैब शुरू करनी होगी जिसमें बच्चे अपनी रुचि के अनुसार विषयों पर काम कर सकेंगे। बीजेपी केंद्रीय नेतृत्व ने पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को करनाल लोकसभा क्षेत्र से प्रत्याशी घोषित कर दिया है। इस लोकसभा क्षेत्र से जीत हासिल करना पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के लिए आसान नहीं रहने वाला है, क्योंकि कई चुनौतियों से निपटना उनके लिए इतना सरल नहीं होगा। साल 2020 में पंजाब से शुरू हुए Kisan Andolan का सबसे ज्यादा असर हरियाणा में देखने को मिला। किसानों की नाराजगी करनाल लोकसभा क्षेत्र से प्रत्याशी मनोहर लाल खट्टर के लिए भारी पड़ सकती है। वहीं एक बार फिर से Kisan Andolan की राह पर है और बीजेपी सरकार के खिलाफ काफी गुस्से में भी है। ऐसे में मनोहर लाल को जीत हासिल करने के लिए एडी चोटी का जोर लगाना होगा। वहीं करनाल लोकसभा क्षेत्र में करनाल की पांच और पानीपत की चार मिलाकर कुल नौ सीटें हैं और यहां से वर्तमान में तीन सीटों पर कांग्रेस और पांच सीटों पर बीजेपी के विधायक हैं, जबकि एक सीट निर्दलीय विधायक ने जीती थी। ऐसे में यहां कांटे की टक्कर हो सकती है। करनाल लोकसभा सीट से पिछले लगातार दो बार पंजाबी समुदाय के प्रत्याशी को जीत हासिल हुई है। इसी के चलते बाकी समुदाय के लोग अब पंजाबी समुदाय के प्रत्याशी का विरोध कर रहे हैं। हालांकि करनाल लोकसभा सीट पर पंजाबी समुदाय के वोटर्स की संख्या का आंकड़ा ज्यादा है, लेकिन बाकी वोटरों के बिना जीत इतनी आसान भी नहीं दिखाई दे रही है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि मनोहर लाल खट्टर जीत हासिल कर दिल्ली पहुंचते हैं या फिर नहीं। हरियाणा के रोहतक में स्थित अस्थल बोहर मठ में परम सिद्ध शिरोमणि बाबा मस्तनाथ महाराज की स्मृति में आयोजित होने वाले सालाना मेले की 16 मार्च से शुरुआत होने जा रही है। बता दें कि तीन दिवसीय सालाना मेला आस्था और संस्कृति का परम संगम है, जो पिछले 301 सालों से आयोजित होता आ रहा है। मेले का आयोजन फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी, अष्टमी एवं नवमी तिथि को होता है। नाथ संप्रदाय में बाबा मस्तनाथ के प्रति श्रद्धा रखने वाले श्रद्धालु इन दिनों में समाधि स्थल और बाबा के विश्व प्रसिद्ध धूणे पर मत्था टेक कर मन्नत मांगते हैं। इस वार्षिक मेले में देश भर से बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं का जमावड़ा लगता है। पूरी दुनिया में ख्याति प्राप्त अस्थल बोहर मठ आदिकाल से ही योगी जनों की तपस्थली रहा है। सप्तमी से शुरू होने वाले मेले की तैयारियां प्रारंभ कर दी गई हैं। मेले में आने वाले सभी लोगों के लिए भंडारे का विशेष प्रबंध किया जा रहा है।
भाजपा जजपा गठबंधन टूटने के बाद गुरुवार को पहली बार पूर्व डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला और पूर्व सीएम मनोहर लाल खट्टर के बीच मुलाकात हुई। दुष्यंत चौटाला गुरुवार शाम को सीएम आवास कबीर कुटीर पहुंचे और पूर्व सीएम से करीब 40 मिनट मुलाकात की। इस मुलाकात को शिष्टाचार भेंट बताया जा रहा है। इस दौरान दुष्यंत ने मनोहर से आशीर्वाद लिया और उन्हें भविष्य की शुभकामनाएं दी। मगर हरियाणा के राजनीतिक गलियारों में कयासबाजी का दौर भी शुरू हो गया है। दोनों पिछले साढ़े चार साल एक साथ थे, हर दूसरे दिन बातचीत होती रहती थी। गठबंधन टूटने के बाद न तो जजपा ने ही भाजपा को कोसा और न ही भाजपा की ओर से कोई अनाप शनाप बयान दिया गया। ऐसे में दोनों के बीच मुलाकात स्वाभाविक थी। दुष्यंत अपनी सरकारी कोठी को खाली करने की तैयारी में है। सरकारी गाड़ी और सुरक्षाकर्मी वे पहले ही लौटा चुके थे। वहीं यह भी बताया जा रहा है कि पूर्व सीएम मनोहर लाल खट्टर भी जल्द ही कबीर कुटीर से करनाल जा सकते हैं। राज्यसभा सदस्य दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि आज से लेकर मतदान होने तक सभी कार्यकर्ताओं को जोश के साथ होश और अनुशासन बनाए रखना है। उन्होंने बूथ कमेटी के सदस्यों की जिम्मेदारी लगाई कि इस बार पोलिंग प्रतिशत बढ़ाने का प्रयास करना है। हरियाणा में बदलाव तय है और इस चुनाव में जीत कांग्रेस सरकार लेकर आएगी। वह शिव चौक पर स्थित माता भीमेश्वरी देवी धर्मशाला में कांग्रेस के कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने पिछले एक से दो दिनों में हुए राजनीतिक घटनाक्रम का जिक्र करते हुए कहा कि चुनाव में होने वाली हार से पहले ही भाजपा ने हार मान ली है। इस सरकार ने खुद कबूल कर लिया है कि दस साल में लोगों में इतनी नाराजगी हो गई है कि मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री दोनों को ही बदलना पड़ा। इस दौरान विधायक डॉक्टर रघुवीर कादियान मौजूद रहे। दीपेंद्र हुड्डा ने यह भी कहा कि उन्होंने तीन महीने पहले ही सिरसा की रैली में कह दिया था कि बीजेपी जेजेपी में समझौता तोड़ने का समझौता हो गया है। चुनाव में ये दोनों फिर से वेश बदल कर आएंगे। जब गठबंधन टूटा तो जेजेपी को इक्यावन सौ रुपए बुढ़ापा पेंशन याद आ गई, लेकिन साढ़े चार साल तक इसकी याद नहीं आई। हरियाणा के नवनियुक्त मुख्यमंत्री Nayab Saini गुरुवार को दिल्ली दौरे पर रहे। इस दौरान उन्होंने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, पीएम नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और प्रदेश अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की। उन्होंने पीएम मोदी को आश्वस्त किया कि वह हरियाणा की दसों सीटों पर कमल खिलाकर देंगे। सीएम का पद संभालने के बाद यह उनकी पहली मुलाकात थी। मुलाकात के बाद मुख्यमंत्री ने कहा कि पीएम मोदी से उन्हें आशीर्वाद मिला, कई विषयों पर चर्चा हुई है। उन्होंने सभी को साथ लेकर चलने की सलाह दी है। जल्द ही मंत्रिमंडल का विस्तार भी कर दिया जाएगा। विज के नाराज होने के सवाल पर उन्होंने कहा कि विज हमारे सबसे वरिष्ठ साथी हैं, उनका आशीर्वाद भी मेरे ऊपर है, नाराजगी वाली कोई बात नहीं है। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी के नेतृत्व में डबल इंजन की सरकार ने पिछले साढ़े नौ वर्षों में जो काम किए हैं उनसे देश और प्रदेश में नया भारत, नया हरियाणा, विकसित भारत, विकसित हरियाणा आज लोगों को नजर आ रहा है। हरियाणा में मनोहर लाल के नेतृत्व में प्रदेश में बहुत विकास हुआ है और गुड गवर्नेंस का उदाहरण रहा है। हम उन कार्यों को आगे बढ़ाएंगे। कांग्रेस पर आरोप लगाते हुए सैनी ने कहा कि देश और प्रदेश की जनता कांग्रेस के कुशासन को भूली नहीं है। कांग्रेस की सरकार में एक गैस सिलेंडर के लिए तीन दिन तक लाइन में लगना पड़ता था और भ्रष्टाचार चरम पर था। जजपा से गठबंधन टूटने के बारे में पूछे गए सवाल के जवाब में मुख्यमंत्री ने कहा कि इस बारे में जनभावना को ध्यान में रखते हुए पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने निर्णय लिया है। यह गठबंधन संगठन स्तर पर नहीं था।
साइबर सिटी गुरुग्राम के हिस्से में द्वारका एक्सप्रेसवे पर वाहनों का आवागमन शुरू हो चुका है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 11 मार्च को इस खंड का उद्घाटन किया था। इस एक्सप्रेसवे की शुरुआत से लोगों में खुशी का माहौल है। सभी को उम्मीद है कि यह एक्सप्रेसवे आसपास के इलाकों में विकास की एक नई इबारत लिखेगा। द्वारका एक्सप्रेसवे की शुरुआत से दिल्ली तक आवागमन बेहद आसान हो गया है। लोगों को जाम से निजात मिली है। वहीं इस एक्सप्रेसवे की शुरुआत से दिल्ली जयपुर यानी एन एच अड़तालीस पर से ट्रैफिक दबाव भी कम करने में मदद मिलेगी। ट्रैफिक दबाव कम होगा तो प्रदूषण से भी राहत मिलेगी। ट्रैफिक डीसीपी वीरेंद्र विज ने द्वारका एक्सप्रेसवे पर वाहनों का आगमन और सुरक्षा व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए बैठक आयोजित कर जरूरी दिशा निर्देश जारी किए हैं। उन्होंने बताया कि इस एक्सप्रेसवे पर छह प्रकार के वाहनों के प्रवेश पर पूरी तरह से पाबंदी रहेगी। इसमें two wheeler, tempo, tractor trolley, ट्राला, साइकिल और गैर इंजन के वाहन शामिल हैं। अधिकारियों और कर्मचारियों को निर्देश जारी किए हैं कि इस प्रकार के वाहन यदि द्वारका एक्सप्रेसवे पर सफर करते हुए नजर आए तो तुरंत प्रभाव से उनका चालान किया जाए। इसके अलावा गलत दिशा से चलने वाले वाहनों का भी चालान होगा। उन्होंने बताया कि इस एक्सप्रेसवे पर एलएमवी वाहनों की सौ किलोमीटर प्रति घंटा और एमएचवी वाहनों की 80 किलोमीटर प्रति घंटा रफ्तार निर्धारित की गई है। वाहनों की रफ्तार पर नियंत्रण रखने के लिए नई इंटरसेप्टर चालान मशीन उपलब्ध करवा दी गई है। भारतीय रेलवे ने होली पर्व पर यात्रियों को एक अच्छी खबर सुनाई है। त्योहार पर यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ भाड़ को देखते हुए रेलवे ने स्पेशल ट्रेनें संचालित करने का एक अहम फैसला लिया है ताकि सफर करने में आसानी हो सके। ट्रेन नंबर जीरो नब्बे इक्यानवे तेईस मार्च को वलसाड हिसार स्पेशल ट्रेन वलसाड से बारह बजकर बीस मिनट पर रवाना होकर अगली रात ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर हिसार पहुंचेगी। इसी तरह ट्रेन नंबर जीरो नब्बे बानवे हिसार वलसाड स्पेशल ट्रेन पच्चीस मार्च को हिसार से सात बजे रवाना होकर अगले दिन सुबह सात बजे वलसाड पहुंचेगी। यह ट्रेन सूरत, वडोदरा, रतलाम, नीमच, चित्तौड़गढ़, अजमेर, फुलेरा, रिंगस व रेवाड़ी होकर संचालित होगी। ट्रेन नंबर जीरो सैंतालीस इकतीस Shri Ganganagar Agra cantt special train बीस व सत्ताईस मार्च को श्री गंगानगर से ढाई बजे रवाना होकर चार बजकर पचास मिनट पर आगरा कैंट पहुंचेगी। इसी तरह ट्रेन नंबर जीरो सैंतालीस बत्तीस Agra cantt Shri Ganganagar special train इक्कीस व अट्ठाईस मार्च को आगरा कैंट से सात बजकर पांच मिनट पर रवाना होकर दस बजकर पैंतीस मिनट पर श्री गंगानगर पहुंचेगी। बीच रास्ते में ट्रेन भटिंडा, हिसार, भिवानी, रेवाड़ी, अलवर व मथुरा स्टेशनों पर ठहराव करेगी। वहीं ट्रेन नंबर जीरो छियानवे जीरो तीन उन्नीस व छब्बीस मार्च को उदयपुर से ग्यारह मार्च मंगलवार को रवाना होकर अगले दिन दो बजकर दस मिनट पर हिसार पहुंच जाएगी। यहां से दो बजकर पचास मिनट पर रवाना होकर अगले दिन तीन बजकर दस मिनट पर कटरा पहुंचेगी। इसी तरह ट्रेन नंबर जीरो छियानवे जीरो चार कटरा उदयपुर ट्रेन इक्कीस व अट्ठाईस मार्च को कटरा से सात बजे वीरवार को रवाना होकर हिसार छह बजकर बीस मिनट पर पहुंचेगी। यहां से छह बजकर पचपन मिनट पर रवाना होकर उदयपुर शुक्रवार को नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुंच जाएगी। देश भर में इलेक्ट्रिक वाहनों के संचालन को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार द्वारा एक नई योजना की घोषणा की गई है। बता दें कि अप्रैल 2024 से जुलाई 2024 तक के लिए चलने वाली इस योजना पर 500 करोड़ रुपए खर्च होंगे। सरकार की यह नई योजना टू व्हीलर और थ्री व्हीलर के लिए उपलब्ध होगी। इस योजना के तहत प्रति दोपहिया वाहनों के लिए दस हजार रुपए की सहायता राशि दी जाएगी। छोटे तिपहिया वाहनों जैसे ई रिक्शा और ई कार्ट की खरीद करने के लिए पच्चीस हजार रुपए तक की सहायता राशि दी जाएगी। वहीं बड़ा थ्री व्हीलर वाहन खरीदने पर पचास हजार रुपए की वित्तीय मदद की जाएगी। फेम टू के तहत सब्सिडी इकतीस मार्च दो हजार चौबीस तक या फिर धन उपलब्ध होने तक बेचे जाने वाले ई वाहनों के लिए पात्र होगी।
राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से हरियाणा और राजस्थान के लिए ट्रेन से सफर करने वाले यात्रियों के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। खासकर दिल्ली के बाहरी इलाकों के लोगों को अब ट्रेन पकड़ने के लिए नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर जाने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। इस तरह यात्रियों को समय और पैसे दोनों की बचत होगी, क्योंकि बाहरी दिल्ली से नई दिल्ली रेलवे स्टेशन तक पहुंचने में न केवल जाम से जूझना पड़ता है, बल्कि ऑटो व टैक्सी किराया भी बहुत ज्यादा लगता है। बता दें कि अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत भारतीय रेलवे बिजवासन रेलवे स्टेशन की तस्वीर बदलने जा रहा है। यह रेलवे स्टेशन नई दिल्ली, पुरानी दिल्ली, निजामुद्दीन और आनंद विहार के बाद पांचवा सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन बनेगा। सात प्लेटफॉर्म वाले स्टेशन से हरियाणा, राजस्थान, गुजरात समेत पश्चिमी भारत के अन्य शहरों की ओर जाने वाले यात्रियों को राहत पहुंचेगी। इन यात्रियों को नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की भागदौड़ से छुटकारा मिलेगा और आने वाले समय में ये यात्री बिजवासन रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़ सकेंगे। लोकसभा चुनाव से पहले पेट्रोलियम कंपनियों ने लोगों को बड़ी राहत दी है और पेट्रोल और डीजल के दामों में दो रुपए प्रति लीटर की कटौती कर दी है। नई कीमतें शुक्रवार यानी आज सुबह छह बजे से लागू होंगी। इससे पहले लगभग 22 महीने पहले 21 मई साल 2022 को दाम घटाए थे। पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी ने गुरुवार यानी 14 मार्च को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इसकी जानकारी दी है। केंद्र सरकार की घोषणा के कुछ घंटे पहले ही राजस्थान सरकार ने अपने राज्य में पेट्रोल व डीजल पर दो प्रतिशत वैट कम किया था। इससे राजस्थान को डबल फायदा होगा और राज्य के हर जिले में पेट्रोल व डीजल कम से कम साढ़े तीन रुपए सस्ते होंगे। राजस्थान में अब इकतीस दशमलव शून्य चार प्रतिशत की जगह उनतीस दशमलव शून्य चार प्रतिशत वैट लगेगा। हालांकि अभी जो दाम घटाए गए हैं उसे ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने कम किए हैं। ये कंपनियां रोजाना सुबह छह बजे दामों को रिवाइज करती हैं। भारतीय शेयर बाजार में बढ़त देखने को मिली है। सेंसेक्स 335 अंक चढ़कर तिहत्तर हजार सतानवे के स्तर पर क्लोज हुआ। वहीं निफ्टी में भी एक सौ अड़तालीस अंकों की बढ़त देखने को मिली और ये बाईस हजार एक सौ छियालीस के स्तर पर पहुंच गया है। सेंसेक्स के 30 शेयरों में से 18 में तेजी और 12 में गिरावट देखने को मिली है। वहीं भारतीय सराफा बाजार में 22 कैरेट प्योरिटी वाला 10 ग्राम सोना उनसठ हजार नौ सौ अड़सठ रुपए का हो गया है। इसके अलावा नौ सौ निन्यानवे प्योरिटी वाली एक किलोग्राम चांदी की कीमत की बात करें तो तिहत्तर हजार पाँच सौ छिहत्तर रुपए पहुंच गई है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।